नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मारी यूट्यूब चैनल इंडियन गुर्मेंट जोब में दोस्तों नए अपडेट के साथ आज पिर आज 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 जिरूए हैं तो एयर इंडिया इंजिनियरिंग सर्विस लिमिटेड द्वारा 120 खाली पदों पर बरती निकाली गई है इसमें जो जो जोन वाइज यानी रिजएन वाइज जो इन्होंने वेकेंसी दी है वो इस्टन जो है उसमें टोल वेकेंसी जो एसिटेंड सुपर्वाइजर के पोस्ट पर बरती होनी है तो इसमें इस्टन के लिए 15 खाली पद हैं और वेस्टन के लिए 80 नोर्थन के लिए 50 और साउथन के लिए 25 खाली पद परिये बरती होनी है इस पर कारिये टोटल चारों मिला के 170 पद परिये बरती होनी है इसमें जो eligibility का जो criteria इन्हों ने याद दिया है वो assistant supervisor पोस्ट का नाम इन्हों ने याद दिया है general admin finance तो इसमें qualification जो दी है वो graduate degree आपके पास होनी चाहिए और 3 साल का diploma, diploma in engineering और aircraft maintenance engineering और computer science engineering ये आपकी qualification होगी तो इसमें experience जो दिया है वो minimum एक साल का experience दिया है और work experience in data entry computer applications और इसमें one year post qualification working experience in aviation related software इस पर कर इन्हों ने या experience और qualification इन्हों ने याद दी है इसके बाद जो इन्होंने age limit के बारे में बताया है तो इसमें maximum जो age limit है वो आपकी एक अगस्त 2019 के अनुसार आपकी age जो count की जाएगी तो इसमें general जो category है उसके लिए 33 साल, OBC के लिए 36 साल, SCST के लिए 38 साल और इसमें जो assistant supervisor के लिए जो salary नोने आफिक्स की है वो है 19,570 रुपे पर मन्त यह आपकी salary रहेगी इसमें duration of contract तो contract based की यह vacancy है तो इसमें contract का जो आपका duration रहेगा वो 5 साल का रहेगा और selection का जो process है वो online skill test आपका रहेगा इसमें जो important जो dates दी है यहां जो आपके online form fill होने start होंगे वो 19 October 2019 से शुरू होंगे और इसकी last date जो रहेगी वो 5 November 2019 इन date के बीच में आप अपना form fill कर सकते हैं यह आप इसके लिए eligible हैं तो इसके बाद जो date of downloading of admit card इसकी जो rate दी है वो 10 November 15 November के बीच में आप अपने admit card download कर सकते हैं और examination जो skill test की जो date दी है वो 24 November 2019 रहेगी इसमें जो application का जो procedure जो रहेगा तो इसमें selection will be through the process of online written examination skill test और non refundable आपकी यह fees रहेगी तो इसमें जो general EWS और OVC candidate के लिए जो यह fees दी है वो एक जा रुपे है कि SCSTX servicemen के लिए 500 रुपे फीच रहेगी physical handicapped candidate है उनके लिए फीच में छूट दी गई है इसके बाद इन्होंने यहां अपनी इनकी website दी है जिस पर आपने अपने form fill करने हैं तो इसमें aiesl.assistant supervisor.parakh.online यह इनकी official website रहेगी इस पर आपने form fill करने हैं और अधिक जानकारी के लिए वीडियो के description box में इनका link दे देता हूँ है वहाँ से अपने ही सारे जानकारी जुटा सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही वीडियो को like करें शेयर करें और subscribe करना न भूलें धन्यवाद